दिल्ली वासियों के लिए एक राहत भरी खबर है असल में बिजली की बड़ी दरे जो कल से लागू होनी थी वो अब लागू नहीं होंगी आपको बता दे DERC यानी दिल्ली इलेक्टरिसिटी रेगूलेटरी कमीशन ने बड़ी हुई दरों पर पुनरविचार करने का फैसला लिया है DERC का कहना है कि नीजी कंपनियों की दरे बढ़ाने की मांग पर दोबारा विचार किया जाएगा DERC ने बिजली दरों में 7 फीसदी की बड़ोतरी करने का एलान किया था गोरता रभ है किस से पहले बड़ी दरे 15 नवंबर से लागू होनी थी रेगुलेटर ने बिजली पहुचाने वाली तीनो प्राइविट पावर डिस्ट्रिबूशन कंपनियों की मांगे मांगते हुए सर्चार्ज लगा दिया था जिससे टैरिफ में इजाफा हुआ तीनों पावर डिस्ट्रिबूशन कंपनिया काफी लंबे समय से पावर टैरिफ में बदलाव की मांग कर रही है B.S.E.S. यमुना, B.S.E.S. राजधाने और ताटा पावर दिल्ली डिस्ट्रिबूशन ने बिजली खरीद लागत बढ़ने का हवाला दिया था वहीं इस साल 17 जुलाई को D.E.R.C. द्वारा घुशित बिजली की नई दरों में आच दश्यमलो 5 फीसदी तक बढ़ोत्री की गई थी हाला कि तीन महीने के लिए P.P.E.S.E. हटाने से इसका ज़्यादा असर उभभोकताओं पर नहीं पड़ा था जिसके बाद 11 अगस्त 2014 से 400 यूनिट प्रती माह तक बिजली खपत करने वाले उभभोकताओं को सब CDB दी जा रही है जिससे उभभोकताओं को राहत मिल रही थी नेक्स नाइट न्यूस के लिए चीनू की रिपोर्ट